पॉलिवूड के महनायक अमिताब बच्चन को कौन नहीं जानता यहां तक उनकी प्रमुक व्यक्तिकत बातें बॉलिवूड से रिष्टें और उनका योगदान सब हमारे सामने शीशे की तरह साफ है अमिताब बच्चन के गांधी परिवार से भी रिष्टे बहुत ही अच्छे रहे जिसका प्रमुक कारण रहा उनके राजीव गांधी सिर्फ गहरी दोस्ती जो जगजाहिर भी थी लेकिन इस दोस्ती के लावा एक ऐसा तत्थे भी है जो अगर एक बार सोचा भी जाए कि सच हो तो आपको हैरान करके रखतेगा शोद करताओं के मताबिक सदी के महनायक अमिताब बच्चन के पिता दलसल हरीवन शाय बच्चन नहीं जो गए ना जी हाँ मैं सही बोलना अमिताब बच्चन के पिता हरीवन शाय बच्चन नहीं बलकि तेश के पहले प्रधान मंत्री जवाहर लाल नहरू सुनने में अटपटा लगा होगा लेकिन जो शोध हुआ है उससे यही बहार आया है कि नहरू जी का बच्चन सहाब की मा तेजी बच्चन से प्रेम प्रसंग था जिसके चलते अमिताब बच्चन उनकी निशानी के तौर पर जन में थे ऐसा माना जाता है कि तेजी बच्चन और इंदरा गांधी बेहत गहरे दोस्ते जिसके चलते तेजी की जान पहचान नहरू जी से भी हो गई जिसके बाद वो दोनों एक दूसरे के करीब हो गए जवाहालाल नहरू तेजी बच्चन की सुन्दर्ता से इतने ज़ादा अकरशित हो गए कि उन दोनों में प्रेम प्रसंग शुरूप हो गए था जिसके चलते अमिताप का जन्ग हुआ लेकिन जवाहलाल नहरू अपने राजनेतिक कारणों से इस रिष्टे को और बच्चे को सुईकार नहीं कर सकते थे इसलिए उन्होंने अपने शिष्ष हरीवन शाय बच्चन से तेजी की शादी करवा दी सूत्रों के मताबिक हरीवन शाय बच्चन ने अपनी पत्नी के देहान के बाद तेजी से शादी करके नहरू के पुत्र अमिताप को अपना लिया था जिससे बाद में कोई समस्या का पहाड ना खड़ा हो जाए तो क्या नहरू ने हरीवन श्राय बच्चन को शादी के लिए दबाग डाला था या क्या नहरू ने हरीवन श्राय को अमिताप का नाम देने के लिए पैसे दिये थे बात चाहे जो भी हो लेकिन ये शोद जितना ही चौकाता है उतना ही रहस से भरा भी है शादी के बार नहरू ने हरीवन शाय बच्चन को किसी शोद के सिलसले में दस साल के लिए विदेश फेज दिया था इस दोरान तेजी बच्चन नहरू के साथ प्रधान मंत्री आवास में ही रहा करती थी ऐसा कहने का कारण सिर्फ इसलिए नहीं किये शोद में ही बात प्रख्यात है दसल अगर आप अमिताब और नहरू की नाक पर गौर करेंगे तो उसमें काफी समान दाए है यहीं नहीं आमिताब को अगर आप ध्यान से देखें तो उनके नैन और नक्ष बिल्कुल हमारे चाचा नहरू से ही मिलते हैं इस शोद से एक चीज और साबित होती है कि नहरू जी काफी शौकीन मिजास के थे जिसके सबूत उनके एडविना मौन वेटन के रिष्टों पर भी चलगते हैं वो कहवत है ना सौ मू सौ बात है इसलिए हम इस लेक के जरिये किसी भी तरह की इसकी पुष्टी नहीं कर रहे हैं कि यह बात सच है सिर्फ तथ्यों को आपके सामने पेश करने का हमारा एक मकसल था अब या आप खुद निर्णने कि यह हकीकत है या एक फसाना हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन प्रेस करें हमारी वीडियो को लाइक और शेयर करें साथ ही अपनी सुझावों को हमें कमेंट के जरी भेज़ें